नमस्कार, Aaj Ki Khabar में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। रुक करते हैं इस वक्त की हेडलाइंस की तरफ। पीएम मोदी की मां की बिगड़ी तबीयत, अस्पताल पहुंचकर पीएम ने जाना मां का हाल। देश में ठंड से कांपे लोग, यूपी बिहार में शीतलहर का कहर जारी। गृह मंत्री अमित शाह ने जम्मू कश्मीर को लेकर की बैठक, घाटी में सुरक्षा पर हुई चर्चा। देश में बढ़ा कोरोना का खतरा, जनवरी में बढ़ सकते हैं कोरोना के मामले। ओबीसी आरक्षण विवाद पर राजनीति तेज, आरक्षण को लेकर आंदोलन की तैयारी में अखिलेश। रुक करते खबरों की ओर। प्रधानमंत्री narendra modi की मां हीराबेन की तबीयत बिगड़ने के बाद उन्हें देर रात अहमदाबाद के यूएन मेहता अस्पताल में भर्ती कराया गया। हॉस्पिटल के डॉक्टरों की एक टीम लगातार उनके स्वास्थ्य की निगरानी कर रही है। वहीं पीएम मोदी की मां से मिलने अस्पताल पहुंचे। अस्पताल में उन्होंने डॉक्टरों से बातचीत करते हुए मां के स्वास्थ्य की जानकारी ली। बता दें, पीएम मोदी के पहुंचने से पहले गुजरात के सीएम भूपेंद्र पटेल भी अस्पताल पहुंचे थे। उनके साथ कैबिनेट के कई मंत्री भी मौजूद थे। सौ वर्षीय हीराबेन के अस्पताल में भर्ती होने के बाद अस्पताल में कड़ी सुरक्षा व्यवस्था की गई है। वहीं मुख्यमंत्री के मुख्य प्रधान सचिव के कैलाश नाथ यूएन मेहता अस्पताल पहुंचे। आपको बता दें कि हीराबेन ने जून में ही अपना सौवां जन्मदिन मनाया है। जम्मू जिले के सिधरा इलाके में आज सुरक्षा बलों और आतंकियों के बीच मुठभेड़ हुई। इस मुठभेड़ के दौरान चार आतंकियों के मारे जाने की सूचना सामने आई है। सुरक्षा बलों को कोई नुकसान नहीं हुआ है। मिली जानकारी के अनुसार जिस ट्रक में आतंकी सवार होकर आए थे उसमें मुठभेड़ के दौरान आग लग गई। एडीजीपी मुकेश सिंह ने बताया कि जम्मू में सिधरा इलाके में हुई मुठभेड़ में चार आतंकवादी मारे गए और सात ए के फोर्टी सेवन राइफल, तीन पिस्तौल समेत गोला बारूद बरामद हुआ है। ट्रक मालिक की अभी पहचान नहीं हो पाई है, तलाश जारी है।
आतंकियों की संख्या अभी सही नहीं बताई जा सकती क्योंकि ट्रक में अभी आग लगी हुई है। ट्रक की आग को अभी बुझाया जा रहा है और बुझाने के बाद जब तलाशी होगी तब संख्या बराबर बताई जा सकती है, लेकिन दो से तीन कम से कम आतंकी होने की संभावना है। यूजुअली यहाँ पे ट्रक की मूवमेंट, अ, बारह बजे के बाद होती है, लेकिन ये एक ट्रक था जो यहाँ मूवमेंट कर रहा था। जो हाईवे क्यूआरटी है, है उसने ये अनयूजुअल मूवमेंट को स्पॉट किया और उसका पीछा किया।
माइक नीचे करो यार थोड़ा।
जब ये सीधरा नाके पे पहुंचे तो उसको रोका गया। ट्रक से के अंदर से जब तलाशी हो रही थी तो फायर आया, जिसका जवाब दिया गया।
ग्लोबल इन्वेस्टर समिट 2023 के लिए योगी सरकार का फोकस घरेलू निवेशकों पर है। इसके तहत घरेलू निवेशकों को साधने के लिए मंत्रियों का समूह देश के सात बड़े शहरों में रोड शो करने वाला है। आपको बता दें कि सीएम योगी के साथ प्रदेश के पाँच मंत्री देश के सात प्रमुख शहरों में रोड शो करेंगे। सीएम योगी पाँच जनवरी को मुंबई जाएँगे और बड़े उद्योग समूहों से मुलाकात करेंगे। नौ जनवरी को चेन्नई में सुरेश खन्ना, असीम अरुण रोड शो करेंगे। तेरह जनवरी को नंद गोपाल नंदी दिल्ली में रोड शो करेंगे, जिसके साथ योगेंद्र उपाध्याय, ए के शर्मा, संदीप सिंह मौजूद रहेंगे। 16 जनवरी को कोलकाता में deputy CM Keshav Prasad Maurya road show करेंगे। वहीं 18 जनवरी को हैदराबाद में deputy CM Brajesh Pathak road show करेंगे। हाल ही में प्रदेश सरकार के मंत्रियों और अधिकारियों ने दुनिया के 16 देशों से सात लाख बारह हजार करोड़ रुपए के निवेश प्रस्ताव जुटाए हैं, जिसे बड़ी उपलब्धि माना जा रहा है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने कोरोना के बढ़ते केसों को लेकर आशंका जताई है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा कि जनवरी में भारत में कोरोना के मामले बढ़ सकते हैं। पिछले ट्रेंड्स के एनालिसिस के बाद ये माना जा रहा है कि अगले 40 दिन देश के लिए मुश्किल होंगे। देश में कोरोना की एक और लहर की स्थिति आ सकती है। ऐसे में सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में स्वास्थ्य सुविधाओं की समीक्षा की जा रही है। यूपी निकाय चुनाव में ओबीसी आरक्षण के हाईकोर्ट के फैसले पर विपक्ष सरकार पर हमलावर है। विपक्ष सरकार पर पिछड़ों का हक मारने का आरोप लगा रही है, तो वहीं यूपी सरकार बिना ओबीसी आरक्षण के निकाय चुनाव न कराने की बात कह रही है। वहीं समाजवादी पार्टी ओबीसी आरक्षण को बड़ा मुद्दा बनाने की तैयारी में जुट गई है। ओबीसी आरक्षण विवाद पर सपा ने नया दांव खेला है। सपा बड़े आंदोलन की तैयारी कर रही है और आरक्षण के मुद्दे को गांव-गांव तक पहुंचाएगी। सपा विधान बचाओ आरक्षण बचाओ यात्रा निकालने की तैयारी में जुट गई है। सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव आंदोलन का ऐलान कर सकते हैं। आगरा में प्राइवेट कंपनी का एक कर्मचारी एक करोड़ सैंतीस लाख रुपए लेकर फरार हो गया है। करोड़ों का कैश लेकर बैंक में जमा करने गया युवक पैसा बोरी में भरकर फरार हो गया। घटना की सूचना पर पुलिस और कंपनी के आला अधिकारी मौके पर पहुँचे। पूरी घटना का वीडियो सीसीटीवी में कैद हुआ है। ये पूरा मामला रकाबगंज क्षेत्र के बैंक ऑफ बड़ौदा का है। युवक कैश लेकर बैंक में जमा करने गया था, लेकिन कैश बॉक्स छोड़कर पैसे बोरे में भरकर फरार हो गया। आरोपी विवेक के खिलाफ केस दर्ज कर लिया गया है। पुलिस आरोपी विवेक की तलाश में जुट गई है। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए Aaj Ki Khabar.